Hello friends, welcome to government job genuine notification YouTube channel. Friends, Indira Gandhi राष्ट्रीय मानव संग्रहालय में recruitment notification out हुआ है IGRMS में। यहाँ पर जो भर्ती की जा रही है, क्लर्क, सफाई कर्मचारी, driver, steno and junior engineer के पदों पर भर्ती की जाएगी। साथ ही यहाँ पर जो कैंडिडेट एलिजिबल रहेंगे, fifth pass, tenth pass, ITI holders, diploma, degree या पीजी जिन्होंने की हुई है वो कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे, अप्लाई कर सकेंगे। ऑल इंडिया जॉब है, ऑल इंडिया से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही जो पोस्टिंग है वो आपकी ऑल इंडिया में जहाँ भी यूनिट्स रहेंगी वहाँ पर आपको ट्रांसफ़र किया जा सकता है। सो, यहाँ पर जो भी मेन पॉइंट्स है मैं आपके वीडियो में क्लियर करूंगी। अगर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी, वहां से आप चेक कर लीजिएगा या फिर ऑफिशियल साइट से जाकर के भी चेक कर सकते हैं। एक बार अप्लाई करने से पहले पूरा notification जरूर चेक कर लीजिएगा। सो चलिए अभी हम notification देख लेते हैं। सो ये हम notification पर आ गए हैं। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय भोपाल से ये notification आउट हुआ है और मैंने आपको बताया इसकी जो पोस्टिंग अगर होती है भोपाल में होती है, उसके अलावा ट्रांसफ़र भी आपको जहां भी इसकी यूनिट्स है वहां पर ऑल इंडिया में ट्रांसफ़र किया जा सकता है। ये notification में अभी आपको इसमें क्लियर नहीं दिख रहा होगा क्योंकि बहुत ही छोटा छोटा है, आप एक बार notification जरूर चेक कर लीजिएगा। हम वैकेंसी अगर देख लें तो इसमें जो वैकेंसी आई है लेखा अधिकारी के लिए, समूह बी के लिए, ग्रुप बी के लिए है, जिसमें डिपार्टमेंटल, इसमें फ्रेशर्स एंड डिपार्टमेंटल दोनों के लिए वैकेंसीज हैं। सो इसके लिए डिपार्टमेंटल कैंडिडेट एलिजिबल रहेंगे। छप्पन वर्ष इसमें मैक्सिमम एज लिमिट है। पे यहाँ पर लिखी गई है, ग्रेड जो वेतन है वो छियालीस सौ ग्रेड पे से। ओके, अब यहाँ पर नेक्स्ट है जो वरिष्ठ आशु लिपिक स्टेनो के लिए है, अनारक्षित कैंडिडेट के लिए इसमें छप्पन वर्ष रखी गई है और सीधी भर्ती जो फ्रेशर्स रहेंगे उनके लिए पैंतीस वर्ष है। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर है संग्रहालय एसोसिएट के लिए और यहाँ पर तीस वर्ष रखी गई है। सो ये एक बार चेक कर लीजिएगा। इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है, मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से सामाजिक, फिजिकल, प्री हिस्ट्री से विशेषज्ञता सहित मानव विज्ञान में स्नातकोत्तर की उपाधि होनी चाहिए। साथ में इसमें एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। बागबानी सहायक के लिए एक पद है, सीधी भर्ती है, पच्चीस साल एज लिमिट रखी गई है, ग्रेड पे अट्ठाईस सौ है। बागवानी में एमएससी या फिर आपने प्लांट फिजियोलॉजी के साथ कृषि विज्ञान में एमएससी की है तब आप अप्लाई कर सकेंगे। आशु लिपिक के लिए एक वैकेंसी अठारह से अट्ठाईस साल एज लिमिट रखी गई है, जिसमें अनिवार्य योग्यता मानव मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या बोर्ड से 10th पास हैं आप, साथ में आपका हिंदी और इंग्लिश में इसमें स्पीड मांगी गई है, जैसे कि समतुल दो अंग्रेजी आशु लिपिक से अस्सी शब्द प्रति मिनट और अंग्रेजी टंकण में चालीस शब्द प्रति मिनट की स्पीड मांगी गई है। ठीक है, कनिष्ठ लिपिक के लिए दी गई है वैकेंसी, इसमें भी सेम रखा गया है, पैंतीस वर्ष एज लिमिट है, अठारह से छब्बीस भी है सीधी भर्ती द्वारा।
तीन पद हैं इसके लिए एंड इसमें जो ग्रेड पे है उन्नीस सौ है एंड हिंदी और इंग्लिश की टाइपिंग की क्षमता रखी गई है और 10th पास इसमें मांगा गया है। नेक्स्ट वैकेंसी है वाहन चालक के लिए, इसमें तीन वैकेंसी है, सीधी भर्ती होगी, तीस से तेईस से तीस साल एज लिमिट है। इसमें साथ ही शासकीय कर्मचारी या केंद्र सरकार के स्वायत्तशासी संस्थानों में कर्मचारी के लिए आयु सीमा पैंतीस है। सो इसमें कुछ पोस्ट ऐसी हैं जहां पर फ्रेशर्स एंड डिपार्टमेंटल अप्लाई कर सकेंगे, ठीक है। इसमें अनिवार्य योग्यता मोटर कार का वैध लाइसेंस आपके पास होना चाहिए, तकनीकी ज्ञान एंड मोटर कार या जीप चालन का न्यूनतम चार वर्ष का एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। कनिष्ठ अभियंता के लिए सिविल में इसमें एक वैकेंसी है, पच्चीस साल एज लिमिट है, सीधी भर्ती है, बयालीस सौ ग्रेड पे है एंड इसमें सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा आपने किया हुआ होना चाहिए। प्रतिनियुक्ति केंद्र या राज्य सरकार या केंद्र राज्य सरकार के स्वायत्त संस्था में कार्यरत अधिकारी के लिए ये रखी गई है। नेक्स्ट है इलेक्ट्रिकल सुपरवाइजर के लिए अठारह से पच्चीस साल एज लिमिट है, एक वैकेंसी है जिसमें अट्ठाईस सौ ग्रेड पे है एंड इसमें भी इलेक्ट्रिकल में डिप्लोमा या इंजीनियरिंग या फिर आपने आईटीआई प्रमाण पत्र के साथ दस वर्ष का एक्सपीरियंस मांगा गया है, सो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकेंगे। इलेक्ट्रीशियन के लिए एक वैकेंसी है, पैंतीस साल एज लिमिट है, चौबीस सौ ग्रेड पे है, इसमें भी आईटीआई प्रमाण पत्र के साथ किसी बड़े उपक्रम में एक्सपीरियंस इसमें मांगा गया है तीन वर्ष का, ठीक है। नेक्स्ट है सफाई कर्मचारी के लिए एक वैकेंसी, पच्चीस साल एज लिमिट रखी गई है इसमें और इसमें भी ग्रेड पे सोलह सौ है, इसमें एक मिनट अठारह सौ ग्रेड पे रखा गया है। इसमें fifth class pass candidate eligible रहेंगे। साथ ही मैं बता दूं कि नोटिफिकेशन में दिया गया है ये जो भर्ती है अस्थायी भर्ती है, लेकिन इसके पूरे पूरे चांस है परमानेंट होने के, आपको परमानेंट भी किया जा सकता है। सो अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं अप्लाई जरूर कीजिए एंड इसको आपको ऑफलाइन अप्लाई करना होगा। इसकी जो लास्ट डेट है forty five twenty one days है, सॉरी ट्वेंटी वन डेज है इसकी, मीन्स जहाँ जो रोजगार समाचार में प्रकाशन किया गया है उससे इक्कीस दिन के अंदर आपको इसमें अप्लाई करना होगा। ऑफलाइन आपको अप्लाई करना है। आप इसकी ऑफिशियल साइट पर जाएंगे तो वहाँ पर आपको फॉर्मेट मिल जाएगा, उसको आप डाउनलोड कर लेंगे, प्रिंट आउट निकाल लेंगे और इसको सेंड कर देंगे। भोपाल का जो एड्रेस है इसमें एड्रेस दिया गया है, वहाँ पर आपको सेंड करना है। एप्लीकेशन फीस इसमें हंड्रेड रुपीज़ रखी गई है जनरल कैटेगरीज के लिए एंड जो रिजर्व कैटेगरीज से हैं उनके लिए एप्लीकेशन फीस माफ़ है। सो ये जो मेन पॉइंट थे मैंने आपको क्लियर किए हैं। अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो एक बार नोटिफिकेशन केयरफुली रीड कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर भी जरूर कीजिएगा। Thank you.